तो चलिए दोस्तों, LookMyKnots YouTube channel के एक नए episode में एक नई गठान के साथ मैं सुभाष आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के episode में हम देखने वाले और सीखने वाले Rope Splice. तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि splice होता क्या है। जैसे विवाह बंधन में बंधने के बाद दोबारा खुलने के कोई चांसेस नहीं रहते, वैसे splice से। तो splice का मतलब होता है जोड़ना, आपस में गूंथना। तो जैसे अपने पास दो रोप के टुकड़े हैं, उनको जोड़ना है, या जैसे रोप है, रोप के एक तरफ हमें लूप बनाना है, वो लूप जैसे आप इस इमेज में देख पा रहे हो इस तरह का लूप बनाना है, तो वो भी परमानेंट, तो उसमें splice का उपयोग किया जाता है। अब दोस्तों splice का उपयोग को समझ गए हम कहाँ करना है। अब splice कौन से रोप के ऊपर बनाया जाए, क्योंकि बहुत प्रकार के रोप है, braided rope है, ट्विस्टेड रोप है, ऐसे बहुत प्रकार के अनगिनत टाइप के रोप बने हुए हैं। तो हमें splice बनाने के लिए ट्विस्टेड रोप लेना है। ट्विस्टेड रोप किस तरह से, जैसे आप इस इमेज में देख पा रहे हो कि ये है ट्विस्टेड रोप जिसके अंदर स्ट्रैंड घुमे हुए आपस में उलझे हुए हैं। तो दोस्तों ट्विस्टेड रोप के अंदर भी three strand, four strand, five, six, जितना बड़ा काम उतना बड़ा रोप, और जितना बड़ा रोप उतने बड़े स्ट्रैंड की जो संख्या है वो बढ़ती चलती है। तो आज हम देखेंगे थ्री स्ट्रैंड रोप के ऊपर जैसे एक दो छोर होते हैं उनके ऊपर लूप कैसे बनाना है, वो भी splice करके, तो आपस में गूंद के।
उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इस तरह की नई नई रोप टेक्निक सीखने के लिए और नई नई गठानें देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल कर दीजिए।
दोस्तों जैसे कि हमने video की शुरुआत में समझ लिया कि Rope Splice क्या होता है और उसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जा सकता है। अब हम देखेंगे कि उसका इस्तेमाल किस तरह से करना है। तो आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ थ्री स्ट्रैंड रोप लिया हुआ है। आपको मैंने पहले बताया था रोप अलग-अलग स्ट्रैंड से रोप बनते हैं, उसकी मोटाई के ऊपर निर्भर करता है, काम के ऊपर निर्भर करता है। तो आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ देखिए वन, टू और थ्री, ये थ्री स्ट्रैंड का रोप के ऊपर मैं आपको splice बना के दिखाऊंगा। अब दोस्तों थोड़ा रोप के बारे में दो मिनट में जान लेते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि स्ट्रैंड, तो स्ट्रैंड के अंदर भी यार्न होते हैं। जैसे मैं इसको अगर थोड़ा खोल के आपको दिखाऊं तो ये पूरा स्ट्रैंड हो गया, इसको अगर मैं खोलूँ देखिए आप अलग-अलग यार्न है। तो दोस्तों इसके एक डिटेल से video अपने चैनल पर मौजूद है, आपने नहीं देखा तो ऊपर के आई बॉल में मैंने video दे दी हुआ, जाके आप इसके बारे में डिटेल से जान सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये स्ट्रैंड हो गए दोस्तों, और स्ट्रैंड इस रोप के साथ किस तरह से घूमेंगे उसको समझाने के लिए, आपको अच्छे से समझ में आने के लिए हर एक स्ट्रैंड के सामने अलग-अलग कलर की पट्टियां मैंने लगा रखी है, जिससे कि आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाए कि ये किस तरह से रोप घूम रहा है। तो अब video में आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं दोस्तों, जैसे आपको यहाँ लूप बनाना है तो मान लीजिए इस रोप के ऊपर मुझे इतना बड़ा लूप बनाना है, यहाँ देख लीजिए इतना बड़ा, यहाँ से मैं splice करना शुरू कर दूंगा और ये जो लूप बना दोस्तों इतना बड़ा ये लूप हमें आवश्यकता है। अब जब splice बनाएंगे उसके पहले कुछ टेक्निक है मैं आपको बताऊंगा जिससे कि आपको ये splice हमेशा के लिए आपके दिमाग में बैठ जाएंगे, आप कभी भी नहीं भूल पाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों देखिए यहाँ जैसे आपको यहाँ साफ साफ दिखाई दे रहा होगा, मैंने रोप के ऊपर कुछ एरो बना के रखे, वन टू और थ्री। अब यहाँ देखिए ये जो स्ट्रैंड है ये इस एरो की डायरेक्शन में घूम रहे हैं, आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा तो आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। देखिए ये जो स्ट्रैंड सामने की तरफ घूम रहे हैं, तो इसका सिंपल सा सिद्धांत है, जो स्ट्रैंड सामने की तरफ घूम रहे हैं और जो स्ट्रैंड हम इसके साथ splice करने वाले, इसके साथ गूंथने वाले, इसके अपोजिट घुमाना। अगर ये स्ट्रैंड इस तरफ घूम रहे हैं तो हमने क्या करना है, इनको इस तरफ घुमाना है। मतलब इस तरह से हम इस स्ट्रैंड को इस तरह से इनके साथ अंदर गूंथ के लगा देंगे क्रॉस में। एक इस तरफ आ रहा है तो हमारे स्टैंड इस तरफ जाएंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो चलो video में आगे बढ़ते हैं। अब इसको गूंथना कैसे है या इसको splice कैसे करना है वो देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ देखिए जो थ्री स्ट्रैंड है दोस्तों, इसके अंदर देखिए दोनों तरफ दो स्टैंड है और एक स्टैंड ऊपर से। और आप ये जो रेड कलर का टेप देख रहे हैं इसलिए लगाया है क्योंकि ये जो स्टैंड होते हैं कभी कभी ज़्यादा खुलते चलते हैं और उसके बाद थोड़ा क्या दिक्कत होती है, तो ये टेम्परेरी लगाया हुआ है। जब अपने splice पूरी हो जाएगी उसके बाद हम इस टेप को निकाल देंगे। तो अभी इस टेप का क्या सहारा होगा कि ये स्टैंड खुलेंगे नहीं। और दोस्तों मुझे यकीन है कि ये splice सीखने के बाद आपको splice बनाने में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो सामने का हिस्सा देखिए दोस्तों, एक हिस्सा सामने, एक पीछे और एक बीच में, तो इसको इसी तरह से यहाँ रखना है। अब शुरुआत कहाँ से करनी, जो हिस्सा ऊपर तरफ से, ऊपर तरफ कौन सा गया हुआ है, ये है रेड कलर का। तो रेड कलर के से शुरू करते हैं, इसको दो मिनट के लिए साइड रख देते। अब बात आती है कि ये जो स्ट्रैंड है किस में से शुरू करें, तो आपको मैं बताना चाहूँगा ये जो स्ट्रैंड घूमे हुए इनमें से शुरुआत में आप किसी भी स्ट्रैंड से शुरुआत कर सकते हैं। आपको लगा इससे करो इससे करो, कोई मतलब नहीं, हम करते हैं इस वाले स्ट्रैंड से। इसको इस तरह से थोड़ा फैला के इस तरह से इसको फैला दीजिए। अब हमने बात कही थी कि रेड वाले जो स्ट्रैंड है हमारे पास उससे हम शुरू करेंगे, तो इसको इसके अंदर से फंसा दिया। ये मैंने आपको अभी अभी video में कहा था कि इसकी डायरेक्शन इस तरफ है, तो जो स्ट्रैंड हम डालेंगे इस तरफ डालेंगे, मतलब उसके क्रॉस डालेंगे। देखिए यहाँ क्रॉस बन गया, एक हो गया दोस्तों। अब बचा इसके सामने वाला, थोड़ा इसको ऊपर तरफ इस तरह से पकड़ लेते हैं। अब रोप को थोड़ा घुमा दिया दोस्तों। इसमें और एक चीज़ अब क्या करना है, जैसे आप देख रहे हैं ये मेरे हाथ में जो स्ट्रैंड है ये, इसको गौर से सुनिए, ध्यान से देखिए, क्योंकि यही चीज़ है दोस्तों आपको जो splice करने के समय दिक्कत दे सकती है। एक स्ट्रैंड मेरे हाथ में, उसके सामने ये घुमा हुआ स्ट्रैंड है, यहाँ तक तो आप समझ गए होंगे। आप थोड़ा रोप को घुमा देते, देखिए ये स्ट्रैंड हाथ में, इसके सामने एक स्ट्रैंड गया हुआ और इस स्ट्रैंड के सामने ये सामने वाला स्ट्रैंड गया हुआ है, ये वाला। तो हमें क्या करना है, जिस स्ट्रैंड को इसके साथ splice करना है, गूंथना है, उसके सामने वाला स्ट्रैंड का जो हिस्सा वो छोड़ के नेक्स्ट वाले में लगाना है। हमेशा यही याद रखना है, इसकी जो ट्रिक है यही है कि एक स्ट्रैंड छोड़ के नेक्स्ट स्ट्रैंड के अंदर इससे splice करनी। ये देखिए ये तो हो गए दो, अब बचा है तीसरा। तो तीसरे के लिए क्या करना है, एक बार रोप को इस तरह से करते पलटी मार देते। अब आपको दिखा दिखा देता हूँ, इस स्टैंड के नीचे से एक हिस्सा गया हुआ है, जस्ट उसके सामने स्टैंड के नीचे से एक हिस्सा गया हुआ है। अब बचा एक स्टैंड, ये वाला जो घुमा हुआ है, ये वाला। तो इस स्टैंड के किस तरह से इसको लगाना है, जो बचा हुआ स्टैंड अपना, वो देख लीजिए। अब यहाँ ध्यान दीजिए, मेरे पास येलो कलर का बचा हुआ, अगर मैं इसको इस तरह से डालता हूँ तो ये गलत हो जाएगा। हमने क्या करना है, इसको इधर से नहीं, नीचे तरफ से लगाना है और ऊपर तरफ खींच देना है। ये अगर आपने यहाँ ध्यान देकर देखा होगा तो आपके समझ में आ गया होगा, नहीं भी आया तो कोई बात नहीं, आप उसको दोबारा रिपीट करके देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ क्या हुआ, ये स्टैंड आगे तरफ निकल गया, एक आगे निकल गया, फिर इसको थोड़ा घुमाते दूसरा भी आगे निकल गया, ये देखिए आगे निकल गया, और तीसरा भी यहाँ से ये आगे निकल गया। मतलब क्या हो रहा है, ये आपस में अभी आपस में गूंथ रहे, splice हो रहा है। अब इसके बाद क्या करना है, एक ही टेक्निक दिमाग में रखनी है, जिस स्ट्रैंड को आपने splice करना है उसके सामने वाला स्ट्रैंड पकड़ लेना है, और सामने वाला स्ट्रैंड पकड़ने के बाद जस्ट उसके आगे वाला स्ट्रैंड के नीचे से क्या करना है, इसको लगा देना है। तो देखिए ये स्ट्रैंड, इसके सामने वाला ये स्ट्रैंड और उसके सामने वाला ये स्ट्रैंड, तो इसके नीचे से मैंने यहाँ लगा दिया। ये रोप के काम में जल्दीबाजी नहीं करनी दोस्तों, शार्पनेस बहुत होनी चाहिए और कॉन्फिडेंस बहुत होना चाहिए। और कॉन्फिडेंस से किसी प्रकार का काम नहीं करना है, खासतौर पे रोप रेस्क्यू के दौरान ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, कॉन्फिडेंस के साथ काम करना है। तो एक हो गया, अब बारी आ गई इसकी, मतलब ब्लैक कलर की। पहले रेड कलर हुआ, अब ब्लैक कलर। ब्लैक कलर जैसे हाथ में मैंने पकड़ लिया, उसके सामने ये स्टैंड और इसके सामने ये वाला स्टैंड, तो हमने एक स्टैंड छोड़ के दूसरे स्टैंड के नीचे से इसको पास करना है। ये इसको आप इस तरह से भी इसको एक बार घुमा सकते हैं, तो क्या होगा, ये जितने भी स्टैंड आगे जा रहे हैं ये बढ़िया से सेट हो जाएंगे। अब बात आती है येलो कलर की, तो येलो कलर के सामने कौन सा ये स्टैंड है। अब यहाँ मैं थोड़ा आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ थोड़ा क्या है उलझन वाला काम हो सकता है, ये आपको साफ दिखाई दे रहा होगा। देखिए येलो स्टैंड ऊपर गया हुआ ये वाला, ये इसके सामने ये स्टैंड यहाँ, और इसके सामने ये स्टैंड है यहाँ, तो इसको पकड़ लेना है। जो ये नीली लाइन गई इस वाले स्टैंड को पकड़ के ऊपर कर देना है और इसके नीचे से ये, और बढ़िया से इनको सेट कर दीजिए। अब इनको आप इस तरह से घुमा सकते हो, तो क्या होगा, आपको बढ़िया से दिखाई देगा कि ये स्टैंड किस तरह से गुत्ते गुत्ते आगे तक जा रहे हैं या splice होते होते आगे जा रहे हैं। यहाँ यहाँ देखिए कितना मस्त यहाँ दिख रहे हैं। ये जब पूरा हो जाएगा तो और भी अच्छा दिखाई देगा। तो चलो दोस्तों इसको फटाफट पूरा कर लेते हैं। तब तक आपके पास एक काम है, अगर ये video अच्छा लगता है तो इसको Like कीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो दोस्तों चैनल को Subscribe जरूर कीजिए, क्योंकि इस तरह की नई नई टेक्निकें हो मैं आपके लिए हमेशा लेके आता हूँ। और रही बात दोस्तों इस टेक्निक की, तो ये बहुत काम की टेक्निक है, चाहे आप एक प्रोफेशनल हो या चाहे आप घर में यूज़ करें, कहीं भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए किस तरह से हो रहा है, एक रोप छोड़ के या एक स्ट्रैंड छोड़ के आप इसको splice करते गूंथते जाइए ये। और जो कलर के टेप मैंने यूज़ किया हुआ है, इससे आपको क्या होगा, समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। नहीं तो ये जो वाइट कलर का रोप है ये आपके समझ में नहीं आता कि कहाँ से कहाँ घूम रहा है, कौन सा स्ट्रैंड किस तरफ जा रहा है। ये देखिए ये इसको एक बार थोड़ा टाइट कर लेते हैं इस तरह से, और आप चाहो तो इसको इस तरह से घुमा सकते हो। तो इससे क्या होगा, जो भी स्टैंड ऊपर नीचे या फिर सेट नहीं हो, बढ़िया से सेट हो जाएंगे। और रही बात और मजबूती की, तो आप यहाँ रस्सी से बांध सकते हो, यहाँ इस तरह से लपेट के यहाँ रस्सी से बांध भी दो, या कुछ प्लास्टिक के पाइप आते हैं जो इसके अंदर से इस तरह पहना दो और ऊपर से थोड़ा सेक लो, उसको गर्म कर लो, तो क्या होगा वो पाइप इसके साथ पूरा जाम बैठ जाएगा, तो ये स्प्लाइसिंग कभी भी नहीं खुलेगी।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो इस video को आखिर तक देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों आज मैंने splice के बारे में बहुत डिटेल से और बारीकी से समझाने की कोशिश की है, फिर भी आपको अगर कुछ बातें समझ में नहीं आई, अगर आपके कुछ सवाल है तो कमेंट में ज़रूर लिखिए, मैं उसका पूरा पूरा आंसर ज़रूर दूंगा। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट episode में किसी नई रोप टेक्निक नई गठान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय।